Study for PCS exam पर जेपीएससी झारखंड जीएस पेपर टू के इस क्लास में मैं Das sir आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। डियर स्टूडेंट्स, आज का टॉपिक है झारखंड एक अवलोकन। ये हम लोगों का थर्ड क्लास है और इस क्लास में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं पश्चिमी सिंहभूम के बारे में। यानी कि आज हम लोग पश्चिमी सिंहभूम से संबंधित जो भी इम्पोर्टेंट फैक्ट्स है, है जो कि आपके JPSC exam, Jssc exam के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इम्पॉर्टेंट होगा और एग्जाम में आया हुआ होगा या फिर जिसका आने का पूर्ण संभावना है उस पर डिस्कस करेंगे। I think so कि आज के क्लास के बाद आपका पश्चिमी सिंहभूम से संबंधित जो भी प्रश्न होगा वो यहाँ से आएगा। डियर स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। पश्चिमी सिंहभूम में सबसे पहले तो पूछता है कि पश्चिमी सिंहभूम का मुख्यालय कहाँ है, इसका मुख्यालय कहाँ है। याद रखिएगा पश्चिमी सिंहभूम का जो मुख्यालय है वो है चाईबासा, वो है चाईबासा। पश्चिमी सिंहभूम का मुख्यालय अगर आपसे पूछेगा तो याद रखिएगा यह है चाईबासा। दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्ट्स पूछता है गठन। गठन इसका हुआ था सोलह नवंबर उन्नीस सौ नब्बे। अगर आपसे पूछता है कि पश्चिमी सिंहभूम का गठन कब किया गया था तो याद रखिएगा गठन हुआ था सोलह नवंबर उन्नीस सौ नब्बे को। ठीक है, आपको याद होगा कि झारखंड दरोगा का एग्जाम हुआ था और जो भी जिसमें स्टेट जिसमें जिला आरक्षित था ना, उसमें कई बार गठन से संबंधित प्रश्न पूछा गया है। इसलिए अगर आप आरक्षित जिला से बिलोंग करते हैं और आपका सीट रिजर्व है पर्टिकुलर जिला के लिए, तो आपको ये डेट भी जो है पर्टिकुलरली याद रहना चाहिए, है ना। जिला वाइज में कई बार पूछ चुका है। नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि मेनी टाइम्स रिपीटेड है, वो पूछता है क्षेत्रफल से संबंधित। ठीक है, क्वेश्चन पूछेगा आपका कि झारखंड राज्य का सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है, सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है, तो याद रखिएगा आंसर होगा पश्चिमी सिंहभूम। पश्चिमी सिंहभूम होगा क्योंकि पश्चिमी सिंहभूम का बहत्तर सौ चौबीस वर्ग किलोमीटर क्षेत्र क्षेत्रफल है। ठीक है, अगर आपसे क्षेत्रफल ही पूछ सकता है और इसका स्थान क्या है, फर्स्ट रैंक है, प्रथम स्थान है। ठीक है, फर्स्ट रैंक। यानी कि अगर आपसे पूछता है कि कौन सा झारखंड का कौन सा जिला का क्षेत्रफल सर्वाधिक है, तो याद रखिएगा पश्चिमी सिंहभूम आंसर हो जाएगा। आपसे पूछ सकता है कि, कि कितना क्षेत्रफल है, तो बहत्तर सौ चौबीस वर्ग किलोमीटर है, कई बार एग्जाम में आ चुका है। सेकंड स्थान पे देखिए, अगर आप जेपीएससी ऐसा एग्जाम दीजिएगा ना तो वहाँ पर मिलान करने के लिए दे देता है, है ना, कथन दे देगा, वहाँ सत्य असत्य काटने के लिए दे देगा, तो वहाँ पर ना आपको थर्ड रैंक तक, है ना, या फिर अरेंज करने के लिए दे देगा, है ना, क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से कौन सा अरेंज्ड है, है ना, बढ़ते क्रम में घटते क्रम में, इस टाइप का क्वेश्चन दे देता है। तो याद रखिएगा फर्स्ट थ्री तो आपके पास दिमाग में रहना चाहिए। पहला स्थान है आपका किसका, पश्चिमी सिंहभूम का। दूसरा स्थान आपका क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से है गुमला का, ठीक है, पहला स्थान पश्चिमी सिंहभूम, ठीक है, दूसरा स्थान है आपका गुमला का, ठीक है, गुमला का दूसरा स्थान है, सेकंड रैंक है, ठीक है, सेकंड रैंक है। याद रखिएगा इसका क्षेत्रफल, गुमला का क्षेत्रफल लगभग तिरपन सौ साठ है। कितना है, तिरपन सौ साठ वर्ग किलोमीटर है, ठीक है, तिरपन सौ साठ वर्ग किलोमीटर है, एकदम इसको अच्छे से याद रखिएगा। थर्ड आपका है रांची। रांची जिला जो है आपको, रांची जिला का क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से तीसरा स्थान है, तीसरा रैंक है, ठीक है, और पचास सौ संतानवे वर्ग किलोमीटर है ना, पचास सौ संतानवे वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है, ठीक है। अब अगर आपको अरेंज करने के लिए भी देगा, बढ़ते क्रम में बताइए, घटते क्रम में बताइए, तो आप आसानी से बता सकते हैं। और जेपीएससी इस टाइप का या फिर PCS Exam में इस टाइप का क्वेश्चन पहले भी आ चुका है, आप लोग जानते हैं। अगर आपसे पूछता है कि बताइए सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला, सर्वाधिक लिंगानुपात, ठीक है, तो सर्वाधिक लिंगानुपात अगर आपसे पूछता है, ध्यान रखिएगा, सर्वाधिक लिंगानुपात अगर आपसे पूछता है तो सर्वाधिक लिंगानुपात होगा एक हज़ार पाँच, प्रथम स्थान आता है आपका पश्चिमी सिंहभूम का, पश्चिमी सिंहभूम का, ठीक है, पश्चिमी सिंहभूम का, ठीक है, एक हज़ार पाँच फर्स्ट रैंक, फर्स्ट रैंक प्रथम स्थान आता है। यानी कि अगर आपसे पूछता है कि झारखंड राज्य में सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है, तो पश्चिमी सिंहभूम होगा। कितना है, तो एक हज़ार पाँच होगा। प्रथम स्थान किसका है, तो पश्चिमी सिंहभूम का है, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। वैसे तो पश्चिमी सिंहभूम में भी बहुत सारा उद्योग है, ठीक है, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट है, जैसे कि ACC cement gauge limited, ACC cement gauge limited ये आपका चाईबासा में स्थित है, समझ गए ना। सीमेंट वर्क्स ये आपका झींक पानी में है, झींक पानी जगह का नाम पूछता है कई बार, ध्यान रखिएगा, ठीक है। और मोर डिटेल में हम लोग जब झारखंड का, झारखंड का औद्योगिक क्षेत्र और यहाँ का उद्योग के बारे में पढ़ेंगे ना, तब आपको मोर डिटेल में कंप्लीट इसके बारे में कब गठन हुआ था, कहाँ है, है ना, सीमेंट उद्योग के लिए इसका जो है सो कच्चा माल कहाँ से प्राप्त होता है, ये सब सब का सब डिस्कस करेंगे, एकदम अच्छे तरीके से डिस्कस करेंगे। तो झारखंड का उद्योग जो है वो सेक्शन आप जरूर देखिएगा जब क्लास लाइव होगा तो। और dear students, class live class और रिकॉर्डेड लेक्चर, लेक्चर फ्री में देखने के लिए आप हमारा Das sir official the learning app को Play Store से ज़रूर इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि इस पर आपको ढेर सारा कंटेंट मिलेगा बिल्कुल फ्री में, और साथ ही जो हमारा ऑनलाइन बैचेज चल रहा है ना उसका भी आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगा, क्योंकि बहुत सारा बैच JPSC PT के लिए और मेंस के लिए बहुत ही कम फी में चल रहा है, उसका भी आप प्रॉपर बेनिफिट्स लाभ ले सकते हैं। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। पश्चिमी सिंहभूम में एक महत्वपूर्ण जलप्रपात है, है ना, जिस जो एग्जाम में कई बार पूछता है, वो जलप्रपात है आपका, वो जलप्रपात है आपका हिरनी जलप्रपात, हिरनी जलप्रपात, ठीक है, हिरनी जलप्रपात, समझ गए। ये जो हिरनी जलप्रपात है ना, ये हिरनी जलप्रपात का हाइट एक सौ पैंसठ फीट है, एक सौ पैंसठ फीट है। तो ये इन जनरल ये पूछता नहीं है कितना फीट है, समझ गए ना, कितना फीट है ये पूछता नहीं है, क्योंकि इन जनरल या तो आपसे पूछेगा बूढ़ा घाघ के बारे में, है ना, या तो हुंडरू के बारे में, और ये दोनों का आप हमें हाइट कमेंट में जरूर बताइएगा। बूढ़ा घाघ का हाइट कितना है, है ना, और ये किस नदी पर है, और हुंडरू जलप्रपात का हाइट कितना है और ये किस नदी पे है, ये आप हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। ये आपका आज के क्लास का होमवर्क है। डियर स्टूडेंट्स, हिरनी जलप्रपात जो है इसका हाइट 165 मीटर है, लेकिन यहाँ से एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि हिरनी जलप्रपात किस नदी पे है। इस नदी का नाम आपसे एग्जाम में पूछता है, याद रखिएगा गरहा नदी पे है। कौन सा नदी पे है? गरहा नदी पर है, ठीक है। ये आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है। मेनी टाइम्स एग्जाम में आपका पूछा है, मेनी टाइम्स एग्जाम में पूछता है कि केसनागढ़ का किला कहाँ है। याद रखिएगा केसनागढ़ का किला केसनागढ़ में है, चाईबासा के पास, ठीक है। अगर आपसे पूछता है केसनागढ़ का किला कहाँ पे है, है ना, तो याद रखिएगा चाईबासा के पास है वो। अगर आपसे पूछता है जगन्नाथपुर का किला, ठीक है, जगन्नाथपुर का किला कहाँ है, जगन्नाथपुर का किला कहाँ है, याद रखिएगा जगन्नाथपुर का किला ये भी आपका कहाँ है, चाईबासा के पास ही है, ठीक है। जगन्नाथपुर का किला अगर आपसे पूछता है कहाँ है, तो याद रखिएगा ये कहाँ है, चाईबासा के पास है। और अगर आपसे पूछता है कि इसका निर्माण कौन करवाया था, तो याद रखिएगा पोरहाट नरेश जगन्नाथ सिंह करवाया था। कौन करवाया था? तो पोरहाट नरेश, पोरहाट नरेश जगन्नाथ सिंह करवाया था। कौन करवाया था? जगन्नाथ सिंह, ठीक है। ये सब आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से पश्चिमी सिंहभूम से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न है जो कि कई बार एग्जाम में आ चुका है। यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मंदिर है जो हमेशा पूछता है कि बेनी सागर का शिव मंदिर कहाँ पे है। बेनी सागर का शिव मंदिर, बेनी सागर का शिव मंदिर अगर आपसे पूछता है कहाँ पे है, शिव मंदिर कहाँ पे है, तो आप कर सकते हैं पश्चिमी सिंहभूम। ये कहाँ पे है? तो पश्चिमी सिंहभूम में है। कई बार एग्जाम में आ चुका है। एक one of the most important question है कि सात सौ पहाड़ियों का क्षेत्र किसको बोलते हैं? सात सौ पहाड़ियों का क्षेत्र, सात सौ पहाड़ियों का क्षेत्र ये किसको कहा जाता है? याद रखिएगा सारंडा को बोला जाता है। किसको बोला जाता है? सारंडा को बोला जाता है। 700 पहाड़ियों का क्षेत्र किसको बोला जाता है? सारंडा को बोला जाता है। ठीक है, one of the many times exam में पूछा हुआ क्वेश्चन है ना, वो ये है कि झारखंड का सबसे बड़ा संसदीय क्षेत्र कहाँ है? ठीक है, झारखंड का सबसे, सबसे बड़ा संसदीय क्षेत्र, बड़ा संसदीय क्षेत्र कौन सा है? तो याद रखिएगा वह है पश्चिमी सिंहभूम, वह है पश्चिमी सिंहभूम। ये आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकता है, पश्चिमी सिंहभूम। ठीक है, नेक्स्ट है आपका, पूछ अगर पूछेगा आपसे कि झारखंड राज्य का सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाला जिला, सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाला जिला, सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाला जिला, क्षेत्रफल वाला जिला, क्षेत्रफल वाला जिला अगर आपसे पूछता है, यानी कि क्षेत्रफल के दृष्टि से कहाँ पर वन सबसे ज़्यादा है, तो याद रखिएगा आंसर हो जाएगा पश्चिमी सिंहभूम। आंसर क्या हो जाएगा? पश्चिमी सिंहभूम हो जाएगा, क्योंकि यह क्षेत्रफल की दृष्टि से पहला स्थान है। समझ गए ना, सबसे ज़्यादा वन कहाँ है क्षेत्रफल दृष्टि से? तो पश्चिमी सिंहभूम में है। कितना है? तो अड़तीस सौ इकतालीस वर्ग किलोमीटर है। अड़तीस सौ इकतालीस वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल वन का विस्तार मिलेगा आपको। टोटल, टोटल क्षेत्रफल कितना है? बहत्तर सौ चौबीस वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है। तो बहत्तर सौ चौबीस वर्ग किलोमीटर में से अड़तीस सौ इकतालीस वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल यहाँ पर वन का विस्तार है। इसलिए वन क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से पहला स्थान आपका आता है किसका? तो पश्चिमी सिंहभूम का। लेकिन अगर आपसे पूछता है कि प्रतिशत के दृष्टिकोण से झारखंड में सर्वाधिक वन कहाँ पे है, तो याद रखिएगा लातेहार आंसर हो जाएगा। क्या आंसर हो जाएगा? लातेहार आपका आंसर हो जाएगा। प्रतिशत पूछेगा तो लातेहार और क्षेत्रफल पूछेगा तो पश्चिमी सिंहभूम कर दीजिएगा। ठीक है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से मेनी टाइम्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में आया है, वह है एशिया में सबसे बड़ा लोहे की खान, सब, सबसे बड़ा लोहे की खान, एशिया में सबसे बड़ा, सबसे बड़ा लोहे की खान, लोहे की खान ये कहाँ पे है? तो याद रखिएगा लोहे का खान कहाँ पे है? तो नोवा मुंडी में है। लोहे के खान कहाँ पे है? याद रखिएगा लोहे की खान अगर पूछेगा तो नोवा मुंडी कर दीजिएगा आंसर, नोवा मुंडी। और नोवा मुंडी कहाँ पे है? तो यह है पश्चिमी सिंहभूम में। यह कहाँ पे है? तो पश्चिमी सिंहभूम में है। नोवा मुंडी कहाँ है? तो पश्चिमी सिंहभूम में है। तो डियर स्टूडेंट्स, आज हम लोग डिस्कस किए आपके परीक्षा उपयोगी महत्वपूर्ण तथ्य पश्चिमी सिंहभूम से, जिसका आपके अपकमिंग जेपीएससी और Jssc Exam में आने का पूर्ण संभावना है। इसमें जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो कि पश्चिमी सिंहभूम से रिलेटेड था, जो कि आपके एग्जाम में ऑलरेडी पूछ चुका है, उसको भी कवर किया गया है। साथ ही जिसका आने का पूर्ण संभावना है उसको भी कवर किया गया है। तो I hope कि आपको कंटेंट बहुत अच्छा लगा होगा, और अगर कंटेंट सच में अच्छा लगा है तो इसे अपने दोस्तों के बीच ज़रूर शेयर कीजिएगा, ताकि मैक्सिमम स्टूडेंट्स हमारे इस क्लास से Study for PCS exam channel से जुड़ पाएँ। और साथ ही आप Das sir official app, Das sir official the learning app जो कि आपको Play Store में मिलेगा, उसको इंस्टॉल जरूर कीजिएगा, ताकि आपको यहाँ पे मिलेगा free class, free live class, साथ ही रिकॉर्डेड लेक्चर और उसके साथ टेस्ट भी मिलेगा जो कि बिल्कुल फ्री होगा। तो आप जो है इसका लाभ लीजिए, है ना। जो भी कंटेंट इस पर अवेलेबल है फ्री में उसे जरूर देखिए। Thank you very much students for watching this channel, this video and all the best for your exam.
Study for PCS exam पर आप सभी का स्वागत है। डियर जेपीएससी एस्पायरेंट्स, झारखण्ड सामान्य अध्ययन जीएस पेपर टू के लिए complete Jharkhand GS class for JPSC PT and JSSC PT exam का Live Class स्टार्ट हो रहा है, जिसमें JPSC PT Exam के 110 क्वेश्चंस के कंप्लीट सिलेबस को कवर किया जाएगा। यह क्लास हमारे ऑनलाइन एप्लीकेशन पर लिया जाएगा, जिसका फी मिनिमम है। सो इंटरेस्टेड स्टूडेंट्स हमारे बोर्ड लाइन नंबर 6200346305 पर जरूर कांटेक्ट करें। साथ ही आपको इस एप्लीकेशन पर कंप्लीट JPSC Mains Batch भी मिलेगा, जिसमें आपको ईच एंड एवरी पेपर का विथ Notes क्लासेस प्रोवाइड किया जाएगा। So for more details contact us on the given number. Thank you.